Hi friends, welcome to my YouTube channel Vinay Computer Academy. My name is Vinay Kumar. Friends, हम लोग एम एस एक्सेल सीख रहे थे। एम एस एक्सेल में आज के वीडियो में हम लोग डेट एंड टाइम फंक्शन को पढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग एम एस एक्सेल का विंडो ओपन करते हैं। एम एस एक्सेल का विंडो ओपन करने के लिए हम स्टार्ट मेनू में जाएंगे, यहाँ पर आप क्लिक करिए। इसके बाद यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, अगर आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा तो आपको ऑल प्रोग्राम में जाना है। इसके बाद यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस लिखा रहेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद इसको नीचे करिए। अब यहाँ पे आपको मिलेगा माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, यहाँ पर आपको ज़रूर मिल जाएगा। तो इसके ऊपर जैसे हम क्लिक करेंगे एम एस एक्सेल का विंडो ओपन हो जाएगा। तो देखिए एम एस एक्सेल का विंडो ओपन ओपन हो गया है। इसको थोड़ा सा हम जूम कर लेते हैं जिससे कि जो कुछ हम लिखें आप लोगों को क्लियर दिखाई दे। तो आते हैं हम लोग अपने टॉपिक पर। तो आज के वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे डेट एंड टाइम फंक्शन। इसके पहले के वीडियो में स्ट्रिंग फंक्शन पढ़े थे। यहाँ पर हम सीखे थे ट्रिम ट्रिम फार्मूला को देखे थे इसके पहले के वीडियो में। आज से हम लोग पढ़ेंगे डेट एंड टाइम फंक्शन। इसमें जो फार्मूले यूज होने वाले हैं वो है now, today, date, weekday, year, ये सब अप्लाई करके आपको दिखाएंगे कि कैसे यूज करना है। तो सबसे पहले हमको फार्मूला लिखना है now. Now क्या करता है, this function return current date and time of system, यानी कि आपके सिस्टम में जो भी डेट एंड टाइम रहेगा वो करंट डेट एंड टाइम आएगा। जैसे हम आते हैं एक्सेल में, यहाँ पर आप लगाइए इक्वल और फार्मूला लिखिए N O W, bracket open bracket close. Bracket के अंदर आपको कुछ नहीं लिखना है, ब्रैकेट ओपन करिए, ब्रैकेट क्लोज करिए, उसके बाद इंटर बटन प्रेस करिए। अब देखिए आपके सिस्टम में जो भी डेट रहेगा करंट में, देखिए जैसे यहाँ पे seven fourteen two thousand twenty two, यानी कि चौदह तारीख है, चौदह जुलाई दो हज़ार बाईस, और इस यह टाइम जो हो रहा है बारह बज के सैंतालीस मिनट। तो यहाँ पर देखिए, तो जो भी आपका करंट डेट और टाइम रहेगा वो आपका यहाँ पर आ जाएगा। तो ये था हमारा फार्मूला now. Next formula आता है हमारा today. This function return current date of system. ये करंट डेट आपका आएगा, जो भी आपके सिस्टम में जो भी डेट सेट रहेगा वो डेट आपका यहाँ पर आ जाएगा। जैसे अगर हम यहाँ पे करते हैं इक्वल today, Bracket open bracket close and enter button press करिए। अब देखिए इसमें बस date आया है। तो now और today में अंतर ये होता है कि now में date और टाइम दोनों बताता है और today वाले फार्मूला में ओनली हमारा date आता है। तो एग्जाम में ये सब पूछता है, तो यही सब आप लोगों को ध्यान देना है कि now में क्या आता है, today में क्या आएगा। इसके बाद नेक्स्ट फार्मूला आता है, यहाँ पे अब है date. तो सबसे पहले year month day. This function return given argument as date format. Date format में आपको लिखना है। तो जैसे पहले हमको लिखना है date, उसके बाद month, उसके उसके पहले year लिखना है, फिर month लिखना है, फिर date लिखना है। तो चलिए हम यहाँ पे लिखते हैं equal D A T E date, bracket में यहाँ पे देखिए लिख रहा है year, तो year में two thousand twenty two comma, उसके बाद यहाँ पर month है, month हमने दे दिया थ्री, उसके बाद यहाँ पर day आ गया तो day में हम लिख दिए ट्वेंटी सेवन, ब्रैकेट क्लोज करिए। तो इसको जो है अपने फॉर्मेट में ये क्या कर देगा, चेंज कर देगा। कौन सा फॉर्मेट रहेगा, पहले month आएगा, फिर date आएगा, उसके बाद year आएगा, जैसे आपके सिस्टम में यहाँ पर है। इंटर बटन आप यहाँ से प्रेस करिए। अब देखिए पहले यहाँ पर month आया है, उसके बाद date आया है, फिर year आया है। तो ये था हमारा date का फार्मूला। नेक्स्ट फार्मूला हमारा यूज होता है weekday. weekday ये हमारा दिन बताता है। This function return code of the day, यानी कि दिन का जो कोड होता है वो आपका बताएगा। कोड कैसे पता करेंगे कि जैसे संडे का वन होता है, मंडे का टू होता है, ट्यूसडे का थ्री, इसी तरह से सैटरडे का सेवन होता है। तो चलिए हम लोग फार्मूला यूज करते हैं। इक्वल weekday, ब्रैकेट में डबल कोट में लिखेंगे, पहले हम लिखेंगे month, फिर date, उसके बाद year. ब्रैकेट क्लोज करिए and double inverted comma close करिए, उसके बाद ब्रैकेट क्लोज करके इंटर बटन प्रेस करिए। यानी कि सत्ताईस मार्च को कौन सा दिन था, ये आपका उस दिन का आपका कोड आएगा, उस डे का कोड आएगा। तो उस डे का हमारा कोड आ गया वन। वन मतलब क्या है, वन मतलब संडे, यानी कि सत्ताईस मार्च को क्या था, संडे था। सत्ताईस मार्च दो हज़ार बाईस को संडे था। तो इस तरह से हमारा आएगा। इसके बाद आता है year. अच्छा, यहाँ पे हम लिख लेते हैं तीन सत्ताईस दो हज़ार बाईस। जैसे ये date लिखा है हम इसको यूज भी कर सकते हैं और हम फार्मूला में लिख भी सकते हैं। तो अगर जब हम फार्मूला में लिखेंगे तो वहाँ पे डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर लिखेंगे, और अगर इस तरह से लिखा है इसका यूज करेंगे तो हम डबल इन्वर्टेड कामा नहीं लगाएंगे। तो चलिए देखते हैं कि कैसे करते हैं। नेक्स्ट फार्मूला हम लोगों का क्या है, year. Year में क्या करता है, यह year बताएगा। जैसे हमने लगाया equal Y E A R bracket open, इस date को आपको सेलेक्ट करना है और क्लोज करिए, इंटर बटन प्रेस करिए। अब देखिए year में टू थाउजेंड ट्वेंटी टू हमारा आ गया है। अब अगर फार्मूला में हम लिखें इक्वल year एंड ब्रैकेट में, अब यहाँ पे डबल इन्वर्टेड कामा हम लगाएंगे तो three twenty seven two thousand twenty two, double inverted comma close करिए, ब्रैकेट क्लोज करिए, अब इंटर बटन प्रेस करिए। अब देखिए हमारा यहाँ पे आ गया year. अब इसके बाद हमारा आता है date, सॉरी year आ गया, इसके बाद month आएगा। चलिए तो month के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे month निकालते हैं, equal M O N T H and bracket में हम इसको सेलेक्ट करेंगे date को, ब्रैकेट क्लोज करिए, इसके बाद इंटर बटन प्रेस करिए। अब देखिए month में हमारा आ गया कि तीसरा महीना यानी कि मार्च है। अगर फार्मूला में हम लिखें तो इक्वल month ब्रैकेट में डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर हम लिखेंगे तीन सत्ताईस दो हज़ार बाईस, डबल इन्वर्टेड कामा क्लोज करेंगे, ब्रैकेट क्लोज करेंगे, इसके बाद इंटर बटन प्रेस करिए। देखिए यहाँ पर हमारा आ गया month. इसी तरह अगर हमको date चाहिए, day चाहिए तो हम day के लिए हम फार्मूला लिखेंगे equal D A Y and bracket में डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर हम लिखते हैं तीन सत्ताईस दो हज़ार बाईस, ब्रैकेट क्लोज करके इंटर करिए। अब देखिए date हमारा आ गया ट्वेंटी सेवन। अगर यहाँ पर हम date निकालें equal D A Y D A Y and bracket में इस date को आपको सेलेक्ट करना है, ब्रैकेट क्लोज करना है। अब यहाँ पे हमारा day आ जाएगा कि ट्वेंटी सेवन। तो इस तरह से यहाँ पे हमने year निकाला, month निकाला, उसके बाद यहाँ से day निकाल लिए। तो year हो गया, month हो गया, day हो गया। इसी तरह से हम hour निकाल सकते हैं। जैसे तो ये हम फॉर्मेट लिख लिए चार बज के पच्चीस मिनट तीस second. यहाँ पर हम फार्मूला लिखते हैं इक्वल hour, ब्रैकेट ओपन, इसको आप सेलेक्ट करिए टाइम को, ब्रैकेट क्लोज करिए। अब इस टाइम में जो आवर रहेगा वो यहाँ पर हमारा आ जाएगा। इंटर करिए, देखिए यहाँ पर आवर आ गया, यानी कि चार बज के पच्चीस मिनट तीस second. तो यहाँ पे ओनली आया है कि चार बजे। अगर हमको फार्मूला में लिखना है तो हम लिखेंगे equal H O U R and bracket में डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर चार बज के पच्चीस मिनट एंड तीस second, ब्रैकेट क्लोज करके इंटर बटन। इस तरह से हमारा क्या आ जाएगा, आवर। इसी तरह से हम minute निकाल सकते हैं, इक्वल minute एंड ब्रैकेट में आप इसको क्या करिए, टाइम को सेलेक्ट करिए, ब्रैकेट क्लोज करिए और इंटर बटन। तो देखिए यहाँ पे आ गया ट्वेंटी फाइव मिनट्स एंड इसमें हम फार्मूला अप्लाई करके दिखाते हैं, इक्वल minute एंड ब्रैकेट में अब इसको डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर लिखना होगा कि चार बज के पच्चीस मिनट तीस second, ब्रैकेट क्लोज करके इंटर करिए। इसी तरह हम second का भी निकाल सकते हैं, equal second, bracket open, time को सेलेक्ट करिए, इसको क्लोज करिए, इंटर बटन। अब देखिए यहाँ पे तीस second फार्मूला में अगर लिखना है तो उसको डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर लिखना है। जब हम कीबोर्ड से लिखेंगे तो डबल इन्वर्टेड कामा के अंदर लिखेंगे। second एंड ब्रैकेट में double inverted comma open and यहाँ पे हम लिखेंगे चार बज के पच्चीस मिनट एंड तीस second, bracket close and enter. तो देखिए इस तरह से हम यूज कर सकते हैं। यहाँ पे हमारा ये date आ गया, सॉरी यहाँ पे आवर आ गया, यहाँ पे minute आ गया, यहाँ पर second आ गया। तो इस तरह से हमारा जो है date और टाइम फंक्शन कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट फार्मूला हम लोग सीखेंगे। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, समझ में आया हो, तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching, take care, bye bye.